जैसा कि आप थमनेल से देख पा रहे हैं, Income Tax Act नहीं रहेगा, तो क्या Income Tax Act अब जो है, खतम हो जाएगा और उसकी जगह उसको रिप्लेस कर देगा Direct Tax Code 2025, जी हाँ दोस्तों, गौवर्मेंट ने पूरी त्यारी कर ली है, कि ये जो Income Tax Act है 1961 इसको रिप्लेस कर दिया जाए, उमीद है कि 1 अप्रेल 2025 से इंप्लिमेंट हो जाएगा, तो इसको लेकर जो बजट 2024 है, उस बजट के अंदर हमारी जो Finance Minister है, निर्मला सितारामन जी, उन्होंने अनौन्स भी कर दिया था, कि आने वाले टाइम में 6 या 8 महिने के अंदर, हम Direct Tax Code 2025 लेके आएंगे, इसका बहुत सारी चीजे ऐसी हैं, जो कि बहुत टीपिकल हैं, तो उन सारी ही चीजों को असान किया जाए टेक्सपेर के पॉइंट अव्यो से, तो कुछ हाइलाइट क्या हो सकती है इस Direct Code की, वो मैं आपके साथ डिसकस कर लेता हूँ, जिससे आपको भी एक क्लैरिटी मिलेगी, कि ये जो Direct Tax Code 2025 हम बोल रहे हैं, इसके अंदर ऐसा क्या आने वाला है, तो चलिए डेटेल में अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, और कुछ वो पॉइंट्स डिसकस करते हैं, जो कि इस Direct Tax Code के अंदर कंसिडर किये गए हैं, गवर्मेंट के दवारा, तो देखिए सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ, अभी जो आपका कंसेप्ट चलता है, वो assessment year और previous year या आप बोल सकते हैं, financial year का concept चलता है, means financial year के अंदर आप income को earn करते हैं, जैसे मेरा अभी current financial year चल रहा है, वो है 24-25, जो कि 1 April 2024 से लेकर 31st March 2025 तक चलेगा, तो ये जो previous year है, financial year है, इसकी ITR आ अंदर फाइल करेंगे, तो अभी हमारा इस तरीके से पूरा concept चलता है, आप previous year या financial year के अंदर income को earn करते हैं, और इसके उपर जो tax pay करते हैं, वो अपनी ITR जो फाइल करते हैं, तो वहाँ पर उसकी tax की payment करते हैं, जिसको हम assessment year बोलते हैं, बट अब इस direct tax code के अंदर इसको simplify कर दिया जाएगा, कोई भी assessment year और previous year का concept अब नहीं रहेगा, simple financial year की ही बात की जाएगी, और उसके हिसाब से ही सारी चीज़े जो हैं, वो चलने वाली हैं, तो यह मेरा first point था, इसके अलावा देखिए दोस्तों, अभी जो मेरा income tax act है 1961, यहाँ पर अगर कोई section है, तो उस section के अब देखेंगे, अब केवल section की ही बात की जाएगी, provisions की ही बात की जाएगी, यह जो explanation हम देते थे, यह exceptions होती थी, यह जो provisions होते थे, इनको consider नहीं किया जाएगा, तो कहीं न कहीं, जो आपका income tax है, उसको simplify बनाने की बात की जा रही है, government के दोरा, बट आने वाला time ही 25 हो पाएगा, क्योंकि GST के अंदर भी government के दोरा ऐसे changes किये गए थे, और बताया गया था, कि GST को बहुत जादा simple कर देंगे, तो अभी next year हो हो हम कर सकते हैं, कि 25 के अंदर यह direct tax code implement हो जाएगा, उसके बाद फिर दिरे-दिरे हमें पता चलेगा, कि इस से कितनी जादा, जो है, टेक्सपेर्स को हो रही है, प्रोफेशनल्स को हो रही है, अब फर्दर हम देखते हैं, to increase the tax base, तो देखे अब government क्या है, अपना tax base को direct tax जो collection होती है, उसके tax base को बढ़ाना चाहती है, government चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा असेस्टिज जो है, अपने income tax के return को file कर है, इसी का नतीज़ा है, आप देख रहे होंगे, पिछले दो दिन साल से government changes करती जा रही है, जहां पर new tax regime को introduce किया गया, तो new tax regime को introduce करने का मतलब ही यही है, कहीं न कहीं अपने tax base को बढ़ाना चाहती है, government और जो income taxes को simplify रखना चाहती है, क्योंकि old tax regime में तो आप जानते है हैं, बहुत सारे section के अंदर आप investment करते हैं, आप salary person है, exemptions claim करते हैं, तो इस तरीके से new tax regime में किसी भी तरीके की investment करनी नहीं होती है, तो exemptions आपको general नहीं मिलती नहीं है, तो उसको simplify रखा गया है, तो यह direct tax code का ही आप part बोल सकते हैं, जो यह पिछले 3-4 साल से government slowly and gradually इसकी त tax relief की जो limit है, उसको 50 lakh तक जो है, वो कर दिया जाएगा, या बोल सकते हैं, margin tax relief लेके आएगी government, 50 lakh रुपीज तक की अगर आपकी income है, आपकी salary है, तो आप यह बोल सकते हैं, अगर आप एक salaried employee है और आपकी 50 lakh रुपीज तक की income है, तो आपको maximum जो tax pay करना होगा, वो केवल और केवल 15% का tax ही pay करना होगा, तो अगर आप एक salaried employee है, तो यह बहुत ही बड़ा, आप update बोल सकते है, change बोल सकते है, government के दुआरा, जो की आपके favor में रहने वाला है, अगर आप salaried employee है, या आपकी income 50 lakh रुपीज तक की है, तो देखिए बहुत ही positive change आप बोल सकते है, इ इसे अगर मैं example लूँ, कोई property है, अगर आपने वो circle rate से below purchase या sale की है, तो वहाँ पर फिर दोनों कोई की tax पे करना पड़ता है, तो इस तरीके के जो cascading effects है, उनको खतम कर दिये जाएगा, एक income के ऊपर एक ही भार tax लगेगा, जहाँ पर यह कुछ situation है, उनको भी अब देख और सुकन्या समरिद्धी योजना scheme, अब triple E का मतलब होता है, exempt, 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 means जब आप investment करते हैं, जैसे PPF में अगर आप investment करते हैं, तो ATC के अंदर 1.50 lakh तक की deduction आप claim कर लेते हैं, इसी तरीके से जब आपको वहाँ से interest की income generate होती है, तो वो जो interest आपको मिलता है PPF के उपर, वो भ tax free होता है, तो इस तरीके की जो investment होती है, वो triple E category के अंदर fall हो जाती है, तो अब यहाँ पर जो tax code आएगा 2025, यहाँ maximum जो investment है, उनको triple E category के अंदर ही कोशिश की जाएगे government के दवारा रखने की, तो यह था दोस्तों छोटा सा वीडियो, income tax act जहाँ पर खतम किया जा रहा है, और direct tax code 2025 को government के दवारा लाया जा रहा है, तो I hope वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा तो इसको like करें, share करें, और चैनल को subscribe नहीं किया है, तो चैनल को भी जरूर subscribe कर लें, thank you very much, have a nice day, take care.